Hello everyone, welcome to this channel. I am CS RIITU. आज का वीडियो है hindustan zinc लिमिटेड पे। hindustan zinc लिमिटेड ने अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स डिस्क्लोज कर दिए हैं दिसंबर क्वार्टर के। रिजल्ट्स के बाद आते हैं स्टॉक के लिए एनालिस्ट के target. So hindustan zinc limited के स्टॉक के लिए एनालिस्ट के क्या लेटेस्ट टारगेट आए हैं ये जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। इसके अलावा hindustan zinc लिमिटेड के demerger पर एंड गवर्नमेंट के disinvestment पर क्या अपडेट आया है, क्या कमेंट आया है कंपनी के सीईओ मिस्टर अरुण मिश्रा की तरफ से, ये भी हम आज के वीडियो में जानेंगे। सो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, एंड तक जरूर देखिएगा। अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले कंपनी के नंबर्स हमने पहले भी कवर किए हैं, इस पे वीडियो भी बनाया है। कंपनी ने रेवेन्यू रिपोर्ट किया है 7310 करोड़ का। रेवेन्यू कंपनी का 7.1% डिक्रीज हुआ है। एबिटा कंपनी का डाउन रहा है 5.02%। एबिटा कंपनी ने 3521 करोड़ का रिपोर्ट किया है। मार्जिन आया है अराउंड 47.12% और नेट प्रॉफिट 5.9% डाउन रहा है। नेट प्रॉफिट कंपनी ने रिपोर्ट किया है 2028 करोड़ का। तो रेवेन्यू यहाँ पर 7310 करोड़ का है। 9 मंथ का रेवेन्यू है 21,383 करोड़ का। यहाँ पर ईयर ऑन ईयर 16% का डिक्लाइन है। एबिटा है 3559 करोड़, प्रॉफिट है 2028 करोड़। कंपनी के gross investment and cash and cash equivalents हैं दिसंबर क्वार्टर तक 9743 करोड़ के। एबिटा मार्जिन 9 मंथ के लिए आया है एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए 47% एंड थर्ड क्वार्टर का एबिटा मार्जिन है 49%। Earning per share 9 month के लिए कंपनी ने रिपोर्ट किया है 13.34 रुपीस का एंड थर्ड क्वार्टर का ईपीएस कंपनी ने रिपोर्ट किया है 4.8 रुपीस का। अब रिजल्ट्स पर एनालिस्ट के व्यू की बात करें तो सिटी के एनालिस्ट ने सेल की रेटिंग दी है रिजल्ट्स के बाद hindustan zinc लिमिटेड के स्टॉक को टारगेट प्राइस दिया है 275 रुपीस का। बोफा के एनालिस्ट ने अंडर परफॉर्म की रेटिंग दी है, स्टॉक को टारगेट प्राइस 220 रुपीस का दिया है। इसके अलावा अदर एनालिस्ट के टारगेट देखें तो मोतीलाल ओसवाल का व्यू है hindustan zinc लिमिटेड पे, न्यूट्रल की रेटिंग है मोतीलाल ओसवाल की hindustan zinc लिमिटेड के स्टॉक पे और टारगेट प्राइस है 310 रुपीस का। नुवामा इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज की बात करें तो यहाँ पर dividend की एक्सपेक्टेशन है एफ वाई ट्वेंटी फाइव में और ट्वेंटी सिक्स में 25 रुपीस की। dividend यील्ड रह सकता है एफ वाई ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स में hindustan zinc लिमिटेड का, ऐसा नुवामा इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज के एनालिस्ट को लगता है कि 8% का। नुवामा के एनालिस्ट ने स्टॉक को 257 का टारगेट दिया है और रिड्यूस की रेटिंग दी है। एंड एंटीक स्टॉक ब्रोकिंग के एनालिस्ट की बात करें तो यहाँ पर होल्ड की रेटिंग आई है hindustan zinc लिमिटेड के स्टॉक के लिए और टारगेट प्राइस आया है एनालिस्ट की तरफ से 297 रुपीस का। सो ये टारगेट्स दिए हैं एनालिस्ट ने hindustan zinc लिमिटेड के स्टॉक को। hindustan zinc लिमिटेड demerger भी करना चाह रही है, उस demerger के लिए क्या इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुए हैं रिजल्ट्स के बाद ये भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर hindustan zinc लिमिटेड के सीईओ मिस्टर अरुण मिश्रा ने ये बताया है hindustan zinc लिमिटेड की बिजनेस रिस्ट्रक्चरिंग एक पॉजिटिव मूव है। hindustan zinc लिमिटेड अपने बिजनेस को डीमर्ज करना चाह रही है तीन सेपरेट एंटाइटीज में। hindustan zinc लिमिटेड के सीईओ मिस्टर अरुण मिश्रा ने कहा है कि इस demerger से hindustan zinc लिमिटेड का थ्री फोर बिलियन डॉलर का मार्केट कैपिटलाइजेशन का पोटेंशियल अनलॉक होगा और hindustan zinc लिमिटेड के सीईओ को ये एक्सपेक्टेशन है कि कंपनी की अब जो नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग होगी जो कि होगी अराउंड अप्रैल में, तब तक हमें कोई positive news Hindustan zinc limited के demerger पे जरूर कंपनी की तरफ से सुनने को मिलेगी। सीईओ ने यहाँ पर यह भी बताया है कि प्राइमरी शेयर होल्डर्स हैं जो कंपनी के, उनका ओनरशिप पैटर्न चेंज नहीं होगा demerger होने के बाद, और hindustan zinc लिमिटेड के dividend डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसीज भी वैसी ही रहेंगी जैसी अभी कंपनी की है। सो कंपनी अच्छा dividend देती है अपने शेयर होल्डर्स को। करंट dividend यील्ड अराउंड 25% का है। सो वैसे ही dividend distribution policies demerge companies की भी रहेंगी और इससे मार्केट कैपिटलाइजेशन अनलॉक होगा अराउंड 3-4 बिलियन डॉलर का। और इस demerger का एक बेनिफिट ये भी होगा, कंपनी के सीईओ ने बताया है कि इससे गवर्नमेंट का स्टेक का डाइवेस्टमेंट ईजी हो जाएगा बिकॉज कंपनी तीन सेपरेट एंटाइटीज में डीमर्ज हो जाएगी। और जब ऐसा होगा तो दो different set of share holders वो शेयर एक्वायर करेंगे जो गवर्नमेंट डिसइन्वेस्ट करेगी। मिस्टर अरुण मिश्रा ने यहाँ पर यह भी बताया है कि hindustan zinc लिमिटेड का अगर demerger हो जाता है तो गवर्नमेंट के लिए सिल्वर बिजनेस को डाइवेस्ट करना और जिंक बिजनेस को डाइवेस्ट करना इजी होगा hindustan zinc लिमिटेड के डाइवेस्टमेंट से। इसीलिए कंपनी के सीईओ ये एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको गवर्नमेंट का पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा demerger के लिए और गवर्नमेंट के जो nominee directors Hindustan zinc limited के बोर्ड में अपॉइंटेड हैं उनकी कंसेंट मिलेगी इस demerger के लिए नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग तक। बिकॉज hindustan zinc लिमिटेड को अगर demerger करना है, अगर रिस्ट्रक्चरिंग करनी है तो उसको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना ही होगा। सो वो होपफुल हैं गवर्नमेंट का अप्रूवल मिल जाएगा नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग तक, जो कि अराउंड अप्रैल में होगी। और अरुण मिश्रा ने यहाँ पर यह भी बताया है कि वो वर्क कर रहे हैं माइंस मिनिस्ट्री के साथ और ये लाइकलीहुड है कि सारे क्लियरेंसेज मिल जाएंगे before next board meeting. So hindustan zinc limited के गवर्नमेंट के स्टेक disinvestment पे अभी कोई भी अपडेट नहीं है। पॉसिबिलिटी ये है कि hindustan zinc लिमिटेड का demerger होने के बाद ही गवर्नमेंट अपना स्टेक hindustan zinc लिमिटेड में डाइवेस्ट करेगी। सो अभी hindustan zinc लिमिटेड पे गवर्नमेंट के स्टेक disinvestment पे कोई भी अपडेट नहीं आया है। सो ये है hindustan zinc लिमिटेड से related latest target, latest news. I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले। Thank you.